Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Hindustan Zinc की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, यहाँ हम लोग पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे करोड़ में नंबर से। इनकम है सेवन थाउजेंड फोर्टीन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में seventy five hundred sixty four crore का और सितंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में एट्टी सेवन हंड्रेड थ्री करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में गिरावट देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस इस बार कंपनी का हुआ है टू थाउजेंड करोड़ का, पिछले क्वार्टर में forty nineteen hundred sorry expenses जो हुआ इस बार का फोर्टी सेवन हंड्रेड नाइन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में forty nine hundred fifty four crore का और सितंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में forty seven hundred seventy eight crore का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों में गिरावट है। कंपनी का इनकम के अकॉर्डिंग एक्सपेंसेस भी गिरावट है आया है, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है ट्वेंटी थ्री हंड्रेड फाइव करोड़ का, पिछले क्वार्टर में ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड टेन करोड़ का और सितंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में थर्टी नाइन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट कंपनी का सेवनटीन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में नाइनटीन हंड्रेड सिक्सटी फोर करोड़ का और सितंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड एटी करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रहा है। E P S four point zero nine rupees का quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। तो गाइस, कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट बहुत ही वीक है क्योंकि इनकम प्रॉफिट दोनों में गिरावट आया है। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो company zinc, lead and silver इन दोनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है और विंड एनर्जी इन दोनों से रेवेन्यू जनरेट कर रही है, जो कि इस वक्त बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। ऑपरेटिंग मार्जिन हम यहाँ पे अगर देखेंगे तो कंपनी को जो ऑपरेटिंग मार्जिन थर्टी फोर परसेंट का quarter on quarter year on year में फॉल है। प्रॉफिट मार्जिन ट्वेंटी फाइव परसेंट का गिरावट देखने को मिला है। वहीं अगर हम इसके स्टैंडअलोन फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करें गाइस तो इनकम है सेवन थाउजेंड ट्वेंटी थ्री करोड़ का, पिछले क्वार्टर में सेवेंटी फाइव हंड्रेड सिक्सटी नाइन करोड़ का और सितंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में एटी सेवन हंड्रेड थ्री करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस फोर्टी सेवन हंड्रेड टेन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में फोर्टी नाइन हंड्रेड फिफ्टी थ्री करोड़ का और सितंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में फोर्टी सेवन हंड्रेड सेवेंटी सेवन करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year में फॉल देखने को मिला है इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है ट्वेंटी थ्री हंड्रेड थर्टीन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन करोड़ का और सितंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में थर्टी नाइन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट है सेवनटीन हंड्रेड थर्टी सेवन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में नाइनटीन हंड्रेड सेवेंटी करोड़ का और सितंबर ट्वेंटी टू क्वार्टर में ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड एटी वन करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में फॉल देखने को मिल रही है। E P S four point one one rupees का quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। तो गाइस, कंपनी का स्टैंडअलोन है या कंसोलिडेटेड बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रही है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.